How to fix fail to send message problem in any Redmi Note series phone. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube Channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है fail to send message problem को सॉल्व कैसे कर सकते हैं। मैसेज फेल प्रॉब्लम, ठीक है, आप यहाँ पर कह सकते हैं message not send, fail to send message या फिर मैसेज फेल्ड प्रॉब्लम। तो अगर दोस्तों इस तरीके से आपको कोई भी प्रॉब्लम आ जाते हैं, मैसेज नॉट सेंड या फिर मैसेज सेंडिंग फेल्ड, ठीक है, तो इसको कैसे फिक्स कर सकते हैं, आज के इस वीडियो पर मैं आपको इसी के रिगार्डिंग पर सेटिंग आई मीन सॉल्यूशन आपको बताने वाला हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं, आपको यहाँ पर फेल्ड करके भी ऑप्शन मिलेगा और आपको यहाँ पर आ, मैसेज नॉट सेंड करके भी ऑप्शन मिलेगा। तो ये जो एरर है दोस्तों आपको तब आएगा जब आप मैसेज करते हैं, ठीक है, इस तरीके से। तो मैसेज दोस्तों आप जब कर रहे हैं, आपको क्या-क्या चीज़ें जो है वो चेक करना है, कैसे कैसे आप जो है प्रॉब्लम को फिक्स करना है, वो सब मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताते जाऊंगा, तो आप फॉलो कर सकते हैं। तो जैसे कि आपने देखा यहाँ पर मैंने जैसे ही मैसेज सेंड किया तो यहाँ पर आ रहा है मैसेज नॉट सेंड, ऊपर में अभी आप देख सकते हैं। तो इस तरीके से ये जो एरर है वो आते हैं, ठीक है। अभी बात आती है कैसे फिक्स करें। फिक्स करने के लिए आपको वीडियो अंत तक देखना होगा। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक जरूर करें। यदि आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा और किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज जरूर से कर लेना। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों जब मैसेज नहीं जाते हैं तो आपको एक चीज़ हमेशा चेक करना है कि आपके डिवाइस पर बैलेंस है या नहीं है, ठीक है। एक मैसेज जाने के लिए वन रुपी तो आपको चाहिए होगा अगर आप अपने लोकल एरिया में चैट कर रहे हैं, ठीक है। अगर आप लोकल एरिया पे मैसेज सेंड कर रहे हैं तो वन रुपी आपको लग जाएगा। अगर आप इंटरनेशनली सेंड करते हैं तो ज़्यादा भी हो सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों आपको चेक करना है और उसके बाद जो भी नंबर पे आप मैसेज कर रहे हैं वो नंबर चेक करें। अगर दोस्तों वो नंबर इनवैलिड है तो उसमें मैसेज नहीं जाएगा, तो आपको वो नंबर एक बार कॉन्फर्म कर लेना है, ठीक है। और आप जो भी नंबर पे एस एम एस सेंड कर रहे हैं सिर्फ उसी नंबर पे अगर इस तरह का इशू आते हैं तो यहाँ पर ब्लॉक का इशू भी हो सकते हैं। अगर वो बंदा आपको ब्लॉक कर देते हैं तो आपका मैसेज उसके पास नहीं जाएगा, ठीक है। तो कॉन्फर्म करने के लिए आपको क्या करना है, दो तीन नंबर पे मैसेज करके देखिए। अगर सभी पे प्रॉब्लम है तो दोस्तों आपको फिक्स करना होगा, आपको सॉल्यूशन करना होगा। लेकिन सिर्फ वही एक नंबर पे जो है मैसेज नहीं जा रहा है तो फिर ब्लॉकिंग का प्रॉब्लम भी हो सकती है, तो आपको समझ जाना चाहिए, ठीक है। और आपको ये भी चेक करना है कि उसका जो फ़ोन है वो स्विच ऑफ है या स्विच ऑन है, ठीक है। वो सब आपको चेक कर लेना है, तब जाके आप सॉल्यूशन को कीजिए। क्योंकि दोस्तों मोबाइल स्विच ऑफ रहने से भी मैसेज अटक के रह जाते हैं और मैसेज नहीं जा पाते हैं अगर वो देर तक ऑफ ही रखते हैं मोबाइल को, ठीक है। तो अभी आइए सॉल्यूशन मैं आपको बता देता हूँ।
तो मैसेज नोट प्रॉब्लम का सॉल्यूशन यहाँ पर आपको क्या करना है, सेटिंग पर जाना है। उसके बाद यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले आप कनेक्शन एंड शेयरिंग पर जाइए और नेटवर्क को रीसेट कीजिए। नेटवर्क रीसेट करने के लिए reset WiFi, mobile network and Bluetooth पर जाना है, रीसेट सेटिंग पर क्लिक करना है, फ़ोन के पासवर्ड भर देना है। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे चलिए फ़ोन का पासवर्ड दे देते हैं और नेक्स्ट में आपको ओके करके रीसेट कर देना है, ठीक है। और दोस्तों हो सके तो आपने नेटवर्क कनेक्शन को भी स्विच करके देखिए बिटवीन फोर जी, थ्री जी और टू जी के बीच में। इससे क्या होगा, आपका नेटवर्क जो है अगर अभी आपके एरिया में अवेलेबल नहीं है, स्विच करने के बाद दोस्तों वो दूसरा नेटवर्क आपको पकड़ लेगा, ठीक है। तो उससे आप मैसेज सेंड कर पाओगे। तो इस तरीके से आप प्रॉब्लम को सॉल्व भी कर सकते हैं, ठीक है। नेटवर्क स्विच करने के लिए आपको SIM card and mobile network पर जाके अपना सिम ओपन करने और प्रीफर्ड नेटवर्क टाइप पर जाके आप स्विच कर सकते हैं, तो कोई दिक्कत नहीं होगा। तो पहले तो आप नेटवर्क का यहाँ पर कुछ सॉल्यूशन कीजिए, उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे आ जाइए नीचे ऐप्स पर और उसके बाद मैनेज ऐप पर जाइए। मैनेज ऐप पर जाने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको सर्च करना है आपका मैसेजिंग। मैसेजिंग पर जाके फोर्स स्टॉप कीजिए, ओके कीजिए, क्लियर डेटा पर क्लिक करके क्लियर ऑल डेटा करके ओके कर दे। और उसके बाद दोस्तों उसका जो परमिशन रहेगा उसको आप इनेबल करते हुए मोबाइल को रिस्टार्ट कर लीजिए। रिस्टार्ट करने के बाद दोस्तों आप चेक करके देखिए आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका होगा। तो इस तरीके से दोस्तों आप जो है message fail problem, message not send problem सब कुछ आप फिक्स कर सकते हैं, ठीक है। मैसेज नहीं जा रहा है, मैसेज नहीं आ रहा है, तो ये सब प्रॉब्लम भी दोस्तों आप इसी सॉल्यूशन के मदद से फिक्स कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर आपने अभी तक मोबाइल सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं किया है तो अबाउट फ़ोन पर जाके मोबाइल सॉफ्टवेयर को अपडेट करें, जिसके थ्रू आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो इतना सॉल्यूशन कर लीजिए, आपको कोई दिक्कत नहीं होगा। लेकिन दोस्तों कभी-कभी क्या होता है, मैसेज बिल्कुल जाना ही बंद हो जाते हैं, ठीक है। तो उस वक्त दोस्तों आपको क्या करना होगा, आप अपने नेटवर्क ऑपरेटर को कॉल करें वन टू वन या फिर वन नाइन एट पर, ठीक है। तो उनसे आप बात करके देखिए, तो वो आपको बताएगा कि आपका मैसेज जो है किस वजह से नहीं जा रहा है, ठीक है, प्रॉब्लम क्यों आ रहा है। तो इस तरीके से आप प्रॉब्लम को यहाँ पर सॉल्व भी कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो पर दोस्तों बस इतना ही। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.